Hello friend, welcome to sunrobotronics. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ESP32 के बारे में और इसकी हेल्प से यहाँ पे करने वाले हैं हम आज दो काम। एक करेंगे वीडियो को लाइव स्ट्रीम और दूसरा सीखेंगे फेस को डिटेक्ट कैसे करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे फेस रिकॉग्निशन के बिहाफ पे डोर को अनलॉक कैसे किया जाता है। तो जो हमारा ESP32 है ये काफ़ी छोटा है और इसकी जो फ़ायदे हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। यहाँ पे इसमें अटैच करते हैं कैमरा मॉड्यूल, जो हमारे इसमें कैमरा है इसको अटैच करते हैं इस तरह से और बाद में स्लॉट को बंद कर देते हैं। इसमें यहाँ पे हमें मिल जाती हैं कुछ GPIO pins, जिसकी हेल्प से इसमें आप सेंसर को इंटरफेस कर सकते हो या फिर आउटपुट में कुछ रिजल्ट ले सकते हो। जैसे कि PIR sensor सामने कोई आएगा तो हमारा कैमरे से फ़ोटो क्लिक होके हमारा सर्वर पे अपलोड हो जाएगा, या फिर कोई रिले के थ्रू गेट क्लोज हो जाएगा। इस तरह की काफ़ी सारी एप्लीकेशंस इसकी हेल्प से आप बना सकते हो। तो इसको आपको प्रोग्राम करने के लिए चाहिए यहाँ पे एक FTDI module. जो हमारा FTDI module है इसकी हेल्प से इसको करते हैं हम प्रोग्राम। और साथ ही साथ चाहिए हमें यहाँ पे एक केबल जिसको लगाना होता है FTDI module की में, और कुछ वायर। फ़िलहाल अभी यूज़ करने वाले हैं फीमेल टू फीमेल वायर। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, जो हमारा FTDI है इसको करते हैं कनेक्ट हमारे ESP32 से। तो उसके लिए हमें यहाँ पे चाहिए होंगे फ़िलहाल 4 वायर्स। तो यहाँ पर मेंशन है RX TX और VCC ground. तो पहले लगाते हैं VCC और ग्राउंड में। तो ये हमारा VCC है और ये है ग्राउंड। जो हमारा ये FTDI है उसे आप दो मोड में यूज़ कर सकते हो, एक कर सकते हो 5 वोल्ट, एक कर सकते हो 3.3 वोल्ट। तो हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे 3.3। और जो ये दोनों वायर है इसको यूज़ करेंगे हम RX TX पे। यहाँ पर जो येलो वाली वायर है वो हमारी RX है, तो येलो वायर को लगाना होगा ट्रांसमीटर से और ऑरेंज वायर को लगाना होगा रिसीवर से। यहाँ पे आप देख पा रहे हो U0R और U0T, R for receiver, T for transmitter. तो येलो है हमारे यहाँ पर रिसीवर, तो इसको लगाना होगा ट्रांसमीटर से। ट्रांसमीटर हमारी ये वाली पिन है और ऑरेंज हमारी रिसीवर से लगाना है। और साथ में जो हमारी ये रेड वायर है इसको लगाना है VCC से, मतलब 5 वोल्ट। 5 वोल्ट इसमें यहाँ पर है और ग्राउंड आप कहीं भी लगा सकते हो। तो मैं इसको फ़िलहाल लगा देता हूँ यहीं पर।
इसमें ग्राउंड यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। और एक चीज़ और जो मेन है, जब इसको करते हैं प्रोग्राम तो जो इसकी GPIO 0 pin है उसको करना होता है ग्राउंड। अगर उसको आप ग्राउंड नहीं करोगे GPIO 0 pin तो इसमें आप प्रोग्राम नहीं अपलोड कर सकते। जैसे ही आपकी प्रोग्रामिंग स्टार्ट हो जाती है तो आपको ये बटन को प्रेस करना होता है ताकि इसमें प्रोग्राम अपलोड हो जाए। तो करते हैं इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट। ये तो हमारा हो चुका है कनेक्ट। अभी हमें यहाँ पे जाना है टूल्स में और जाना है बोर्ड मैनेजर में। यहाँ पे टाइप करना है ESP32 enter. ये मेरा पहले से इंस्टॉल है, आपको ये इंस्टॉल करना होगा। आप इसे अपडेट भी कर सकते हैं, फ़िलहाल तो मैं नहीं कर रहा। क्लोज़। और आपको यहाँ पे प्रेफरेंसेस में चेंज करना है। एक पैकेज पहले से ही यहाँ पर है और एक आपको यहाँ पे URL add करना होता है। ये जो हमारा अभी मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है ये पहले से ही है इसमें, और ये वाला मैंने इसमें अभी ऐड किया है। तो आपको ये दोनों इसमें ऐड करने होंगे। Then okay, ये आपने इसमें दो काम कर दिए हैं। अब आपको करना क्या है, आपको जाना है एग्जाम्पल्स में, फाइल एग्जाम्पल्स और ESP32, then जाना है कैमरे में और जाना है कैमरा वेब सर्वर। यहाँ पे जो ये आ रहा है रोवर किट, इसको करना है कमेंट, और जो ये आ रहा है ai thinker, इसको करना है अनकमेंट। उसके बाद जिस आप वाईफाई से राउटर से इसे कनेक्ट करना चाहते हैं उसका यहाँ पे नाम लिखना है। मैंने लिखा है मेहुल, जो मेरे वाईफाई का नाम है वो मेहुल, ये उसका पासवर्ड है। और इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। Then आपको करना है कोड अपलोड। अपलोड करने से पहले जाना है आपको टूल्स में और यहाँ पे सेट करना है आपको ESP32 rover module. Then आपको ये स्पीड होनी चाहिए आपकी 921600, फ्रिक्वेंसी होनी चाहिए 8 मेगाहर्ट्ज़, फ्लैश मोड होना चाहिए QIO, और जो इसका स्कीम होती है पार्टीशन स्कीम, उसको करना होता है हगैप 3 MB। Then आपका जो पोर्ट आ रहा है उसको पोर्ट को करना है सिलेक्ट, उसके बाद करना है इसे अपलोड। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और ये हो जाएगा फिर अपलोड।
जैसे ही इसमें कंपाइलेशन कंप्लीट हो जाता है तो आपको इसमें ये बटन प्रेस करना होता है, अदरवाइज इसमें एरर आ जाते हैं। जो हमारी अपलोडिंग है वो डन हो चुकी है। जैसे ही इसमें हमारी जो प्रोग्रामिंग है वो अपलोड हो जाती है, then आपको जो वायर हमने यहाँ पे लगाया था GPIO 0 pin से, उसको निकालना होता है और उसको करना है फिर हमें यहाँ से रीसेट बटन को प्रेस करना है एक बार। अगर आप उससे पहले टर्मिनल विंडो को ओपन कर लेंगे तो बेस्ट रहेगा, आपको इसका IP address पता चल जाएगा। मैं इसमें एक बार फिर से करने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा IP address आया है वो ये है, आपका डिफरेंट हो सकता है, ये आपके इंटरनेट के सर्वर पर डिपेंड करता है। इसको करना है आपको कॉपी, then जाना है आपको गूगल क्रोम में या फिर आपके पास जो भी ब्राउज़र है उसमें जाना है, उसको यहाँ पेस्ट करना है और करना है फिर एंटर। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है आपका, इसे आप चेंज कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ नीचे स्टार्ट स्ट्रीम। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारी ये स्ट्रीमिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है, आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आप इसकी जो वीडियो स्ट्रीमिंग है उसे यूज़ कर सकते हैं। इससे आप बना सकते हैं एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट। यहाँ से आप QVGA जो सिलेक्ट है पहले से ही, इसको आप चेंज कर सकते हैं। सबसे हाईएस्ट इसके अंदर यह है UXGA, ये सबसे हाईएस्ट है इसके अंदर। जो भी आप करेंगे सिलेक्ट वो इसमें आप कर सकते हैं। जब आप इसमें करते हैं face detection को ऑन, तो ये दिखाता है आपको एक एरर। ये एरर नहीं होता, इसमें ये आपको बता रहा है कि आपको जो सिलेक्ट करना है रिजोल्यूशन वो करना है अप्रोक्स, मतलब मैक्सिमम सॉरी 400 × 296, मतलब CIF से ऊपर नहीं होना चाहिए, मिनिमम इतना होना चाहिए तभी आप इसे कर सकते हैं। तो मैंने ये कर दिया है इसे, ठीक है। अब करते हैं यहाँ पे face detection और फेस रिकॉग्निशन। तो जैसे ही इसको आप करते हैं ऑन, तो ये आप देखो इंट्रूडर अलर्ट, क्योंकि मैंने यहाँ पे अभी फेस को एनरोल नहीं किया है। अगर मैं यहाँ से करता हूँ फेस को एनरोल, तो ये हमारे फेस के कुछ सैंपल्स ले लेगा।
आपको फेस को थोड़ा सा मूवमेंट करना है ताकि थोड़े ज़्यादा एंगल से फेस का ले ले। आप देख पा रहे हो आप स्क्रीन पे हेलो हेलो सब्जेक्ट, तो जो मेरी आईडी दिखा रहा है वो हेलो सब्जेक्ट 0, मतलब जो मेरा फेस की आईडी है वो 0 ले रहा है। आप इस तरह से इसमें मल्टीपल फेस को रिकॉग्नाइज कर सकते हो और इसी टर्म को फॉलो करके आप बना सकते हो बहुत बेहतरीन, बहुत अच्छे प्रोजेक्ट। अगर I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो करें वीडियो को लाइक और कर दे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि इस तरह की वीडियोस आपके पास आती रहें। तो अभी करते हैं इसको क्लोज।